आशा करता हूँ सब लोग स्वस्थ दुरुस्त होंगे। तो बहुत सारे बच्चों को, मेनली टीनेजर्स को ये कन्फ्यूजन होता है कि क्या HIV का इन्फेक्शन किसिंग से होता है, डीप किसिंग से होता है, एक साथ खाना खाने से होता है, हग करने से होता है। तो बहुत सारे आपको जो डाउट्स है वो हम कंप्लीट डिटेल में यहाँ पे मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। ये वीडियो देखने के बाद आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा, इसकी मैं आपको गारंटी देता हूँ। तो चलिएगा जान लेते हैं HIV aids के बारे में। तो फर्स्ट हम जान लेते हैं HIV क्या है। HIV ये एक वायरस है, इसका फुल फॉर्म है human immunodeficiency virus. HIV ये एक वायरस है जो कि इंसानी बॉडी को इन्फेक्ट करता है। ये एक बीमारी नहीं है, ये क्या है, ये एक वायरस है। जिस तरीके से एक बैक्टीरिया हमारी बॉडी को इन्फेक्ट करता है, उसी तरीके से ये एक वायरस है जो हमारी बॉडी को इन्फेक्ट करता है। तो एड्स क्या है? एड्स ये एक डिसीज़ है, सिंड्रोम है। सुन लीजिएगा पूरा, acquire immunodeficiency syndrome. Syndrome का मतलब होता है ग्रुप ऑफ डिसीज़। जब HIV का इन्फेक्शन हमारी बॉडी में होता है तब हमारी बॉडी के जो इम्यून डिफेंस सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है और इसकी वजह से हमारी बॉडी में बहुत सारे डिसीजेस आते हैं, कॉम्प्लेक्स डिसीजेस। तो उसको पूरी कंडीशन को हम बोलते हैं एक्वायर इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, जो कि है एड्स। ठीक है, तो ये हमने जान लिए HIV क्या है, वायरस है, और एड्स क्या है, ये कंप्लीट ग्रुप ऑफ डिसीजेस है। तो मैं आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि ये जो हमारा Health Study Lover चैनल है, इस पे आपको बहुत सारी इसी तरीके से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिल जाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो और बाजू में दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, HIV आपको किस तरीके से हो सकता है। तो सबसे पहली बात, अनप्रोटेक्टेड Sex. तो अभी जो बहुत सारे टीनेजर्स होंगे वो बोलेंगे कि यार अनप्रोटेक्टेड Sex मतलब किसी के साथ भी हमने अनप्रोटेक्टेड Sex किया विदाउट यूजिंग कॉन्डम, तो क्या हमें HIV हो सकता है? तो इसका आंसर है नहीं। अच्छे से आप सुनिएगा, अगर किसी इंसान को HIV है बट आपको पता नहीं है कि उसको HIV है, या तो आपको पता भी है कि उसको HIV है लेकिन आपने विदाउट कॉन्डम Sex किया तो आपको HIV हो सकता है। जिसको HIV नहीं है उसके साथ आप किसी भी तरीके से Sex करो उससे आपको HIV spread नहीं होगा, लेकिन जिस इंसान को HIV का इन्फेक्शन ऑलरेडी है उसके साथ अगर आपने Sex किया विदाउट यूजिंग कॉन्डम तो आपको HIV का इन्फेक्शन हो सकता है। ठीक है, उसके बाद pregnancy, child birth and breast feeding. अगर कोई वुमन प्रेग्नेंट है, उसके वूम में जो है बच्चा है, तो वो अपने बच्चे को HIV का इन्फेक्शन ट्रांसमिट कर सकती है। उसके साथ ही चाइल्ड के बर्थ के टाइम पे भी मदर से बच्चे को HIV का इन्फेक्शन ट्रांसफ़र होता है। उसके बाद जो है ब्रेस्ट फीडिंग, ब्रेस्ट मिल्क से जो है वो HIV का इन्फेक्शन मदर से बच्चे को ट्रांसमिट होता है। इसीलिए ये भी एक कारण है कि प्रेगनेंसी में, चाइल्ड बर्थ में और ब्रेस्ट फीडिंग में बच्चे को मदर से HIV का इन्फेक्शन ट्रांसमिट हो सकता है। Thirty to forty percent chance होता है ब्रेस्ट फीडिंग से और चाइल्ड बर्थ में भी, ठीक है। उसके बाद बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी जो टीनेजर्स है उनको मैं बोलना चाहूँगा, इंजेक्टिंग ड्रग्स, कोई भी अगर ड्रग एडिक्टेड है तो आप सावध हो जाइएगा। आप बोलते हो कि मेरा दोस्त तो बॉडी बिल्डर है, हट्टा कट्टा है, HIV के पेशेंट तो यार बहुत ही थिन होते हैं, ये तो हट्टा कट्टा है, इसको क्या इन्फेक्शन होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि HIV का जो इन्फेक्शन है वो बहुत सालों तक पता ही नहीं चलता, आपको पता ही नहीं चलेगा कि यार ये हट्टा कट्टा बंदा है, इसको भी HIV था। बाद में जब डिटेक्ट होगा तो आप बोलोगे यार ये क्या होगा। तो इसीलिए नीडल शेयरिंग ये चीज़ें मत करेगा, ड्रग एडिक्टेड वगैरह ये चीज़ों से दूर रहेगा, ठीक है। अगर आप आपके दोस्त का नीडल वगैरह यूज़ करते हो जिसने ऑलरेडी ड्रग लिया हुआ है, वही नीडल आप यूज़ करते हो तो उससे आपको HIV का इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है। उसके बाद वर्किंग इन हॉस्पिटल, अभी आप बोलोगे यार मेरे को तो डॉक्टर ही नहीं बनना, मेरे को तो नर्स ही नहीं बनना, अगर हॉस्पिटल में काम किया तो HIV होगा, तो ऐसा नहीं है। देखो, अगर आप किसी HIV infected patient का ब्लड सैंपल ले रहे हो और वही नीडल अगर आपको प्रिक हो जाती है तो आपको HIV का इन्फेक्शन हो सकता है। लेकिन इसके लिए प्रॉपर गाइडलाइंस है, अगर आपको किसी भी HIV infected patient का नीडल प्रिक हो जाता है तो उसके लिए जो है वो इमरजेंसी कुछ डोसेज होते हैं ड्रग्स के, वो लेने पड़ते हैं आपको, और वो अगर आप प्रॉपरली लेते हो तो HIV का इन्फेक्शन आपकी बॉडी में स्प्रेड नहीं होता है, आपको HIV का इन्फेक्शन नहीं होता है, ठीक है। तो बी अवेयर और prevention is better than cure. तो इसीलिए जब भी आप किसी पेशेंट का ब्लड सैंपल ले रहे हो या तो आईवी कैनुला डाल रहे हो तो आप सावध रहिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर किसी भी पेशेंट में ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना है या ऑर्गन ट्रांसप्लांट करते हैं, आपने सुना रहेगा, तो उस टाइम पे अगर प्रॉपर स्क्रीनिंग नहीं किया गया, जैसे कि आपने देखा रहेगा ब्लड कैंप जो बड़े-बड़े होते हैं उसमें क्या करते हैं, पेशेंट का ब्लड लेते हैं इंसान का और वो स्टोर करते हैं और दूसरे पेशेंट को चढ़ाते हैं, लेकिन वो जो रहता है ब्लड उसको प्रॉपर स्क्रीन करना पड़ता है कि क्या उसमें HIV का वायरस है या नहीं है। अगर उसको प्रॉपरली स्क्रीन नहीं किया हुआ है, एक पेशेंट से लेकर दूसरे को अगर ट्रांसफ्यूज कर दिया है और उसका प्रॉपर जांच जो है टेस्ट नहीं कराया तो HIV का इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है। सेम टू ऑर्गन ट्रांसप्लांट से भी, ऑर्गन ट्रांसप्लांट के टाइम पे भी प्रॉपर स्क्रीनिंग होना चाहिए। उसके बाद बहुत सारे मिथ्स जो है कि क्या किसिंग से होता है, क्या किसिंग से नहीं होता है, अगर हम हग करते हैं तो क्या HIV स्प्रेड हो सकता है, क्या अगर हम साथ में खाना खाएंगे तो HIV स्प्रेड हो सकता है, तो वो भी हम डिटेल में जान लेंगे। तो फर्स्ट थिंग, इंसेक्ट बाइट, मच्छर काटने से HIV होता है, उत्तर है नहीं। क्यों? तो जो HIV का वायरस है वो ह्यूमन बॉडी के बाहर आने के कुछ ही घंटों बाद जो है न्यूट्रलाइज हो जाता है, एयर, एयर के कांटेक्ट में आने के बाद वो इन डिसइनफेक्टेड हो जाता है, मतलब उससे कोई भी इन्फेक्शन नहीं हो सकता, इसीलिए इंसेक्ट बाइट से नहीं होता है। टॉयलेट सीट अगर आप शेयर करते हो किसी HIV infected patient के साथ तो उससे भी HIV infection spread नहीं होता है। किसिंग से नहीं होता है यूजुअली, लेकिन इसके बारे में मैं आपको और डिटेल में बताऊंगा कि किसिंग से हो सकता है HIV, तो उसका कारण क्या है वो भी मैं आप बताऊंगा। अगर आप साथ में खाना खाते हो उससे भी HIV नहीं होता है।
ठीक है। उसके बाद टचिंग समझ लीजिएगा, किसी को आप टच कर रहे हो, हग कर रहे हो, किस कोई किसी अगर H I V infected patient है और उसका जो पसीना है वो बाहर आ रहा है, उसको अगर आपने टच किया है तो क्या इससे एच आई वी स्प्रेड हो सकता है? तो इसका उत्तर है नहीं, ठीक है। तो किसिंग से क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि सलाइवा से जो है वो एच आई वी का इन्फेक्शन स्प्रेड नहीं होता, इसीलिए किसिंग से एच आई वी का इन्फेक्शन स्प्रेड नहीं हो सकता। लेकिन एक ऐसी कंडीशन है जिसमें एच आई वी का इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है, वो ये है, देखिएगा ब्लीडिंग गम। समझ लीजिएगा कि कोई H I V infected person है, उसके जो गम्स हैं वो ब्लीड कर रहे हैं और आपके भी गम्स ब्लीड कर रहे हैं, मतलब दोनों साइड मेल और फीमेल के जो गम है वो ब्लीड कर रहे हैं, उन्होंने एक दूसरे के साथ किसिंग किया, डीप किसिंग, तो वो जो सोर होते हैं, क्रैक्स होते हैं माउथ में, उससे अगर ब्लड ट्रांसफ्यूज होता है एक दूसरे के बॉडी में, तो उससे चांसेस है, रेयर, बहुत रेयर चांसेस है, लेकिन फिर भी चांसेस है कि एच आई वी का इन्फेक्शन जो है वो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट हो सकता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसीलिए अगर कोई भी कुछ भी किसी को अगर ब्लीडिंग गम्स वगैरह है तो बी केयरफुल। समझ लीजिएगा एक इंसान के अगर ब्लीडिंग गम है, दूसरे के ब्लीडिंग गम्स नहीं है, तो हाँ ये इससे नहीं हो सकता, क्योंकि हमारा जो एसिड है स्टमक का वो भी एच आई वी को न्यूट्रलाइज कर देता है, ठीक है। तो अगर वीडियो अगर कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दे और मैक्सिमम लोगों तक ये जो इन्फॉर्मेशन है वो स्प्रेड करे, ताकि हम मैक्सिमम लोगों तक जो बहुत सारे मिथ्स होते हैं वो हम हटा सकें। क्योंकि H I V infected patient जो भी होते हैं कई बार उनकी गलती ना होने की वजह से भी इन्फेक्शन होता है, तो इसलिए उनको भी हम सम्मान दे सकें।